हाई फ्रेंड्स आजकल बहुत लोग मुझसे वाइटमिन सी के फायदे और उसको इस्तिमाल करने का तरीका पूछते हैं इस वीडियो में मैंने आपको वाइटमिन सी के फायदे बताए हैं इसे सीरम के रूप में किस तरह इस्तिमाल किया जाए और वाइटमिन सी सीरम घर पर कैसे बना जाता है ये भी बताया है वाइटमिन सी एक water soluble वाइटमिन है हमारे शरीर को healthy रखने के लिए हमें एक दिन में 75 mg से 100 mg वाइटमिन सी की जरूरत होती है लेकिन ये वाइटमिन हमारे शरीर में नहीं बनता है इसलिए हमें इसकी जरूरत अपने खाने की चीजों से पूरी करनी होती है खटे फल जैसे नीमबू, संत्रे, आवला और हरी सबजियों में वाइटमिन सी भरपूर मात्रा में होता है शरीर में इसकी कमी होने से शरीर में ठकावट लगती है जोडों में दर्द होने लगता है मसूडों में सूजन आ जाती है खून निकलने लगता है और दात गिरने लगते हैं इसकिन पर तरह तरह की allergy होने लगती है और इसकिन बहुत sensitive भी हो जाती है। बाल बढ़ना बंद हो जाते हैं और frizzy या घुंगराले से होने लगते हैं। Vitamin C एक बहुत powerful antioxidant है। ये हमारे शरीर से free radicals याने waste products की सफाई करता है और damaged tissue की repair भी करता है। Blood pressure कम करने में मदद करता है, heart attack, memory loss से बचाता है और हमारे immune system याने बिमारियों से लड़ने की ताकत को बढ़ाता है। Skin care में vitamin C बहुत important है, vitamin C serum daily skin पर यूज़ करने से wrinkles याने जुरियां और fine lines कम हो जाती हैं, दाग धबे साफ हो जाते हैं और skin glow करने लगती हैं। खाने के लिए आप chemist shop से limsy या selen 500 mg tablet लेकर एक tablet daily खाएं तो ठीक है। लेकिन इन tablets को serum बनाने के लिए यूज़ ना करें। Serum बनाने के लिए pure ascorbic acid powder का यूज़ करना चाहिए। बाजार में बिखने वाला vitamin C serum बहुत महंगा आता है। इसलिए मैं आपको vitamin C serum घर पर बनाने का आसान तरीका बता देती हूँ। लेकिन पहले कुछ जरूरी बातें note करना चाहिए। Vitamin C का active form जो skin के अंदर जाकर उसे ठीक करता है वो है L ascorbic acid। ये light में रखने से खराब हो जाता है। इसलिए इसे हमेशा dark color की bottle में fridge में store करके रखना चाहिए। एक time में इस serum को केवल 7 या 10 दिन के लिए बनाएं। इसको बनाने की सारी सामगरी को सूखी जगह में tight container में बंद करके रखें। याने ascorbic acid powder को खुले में ना रखें और light से भी बचाएं। और इसे daily रात में यूज़ करना ज़्यादा फायदे मन्द है। आपको vitamin C serum बनाने की सारी सामगरी Amazon पर मिल जाएगी। description में मैं link भी दे रही हूँ। अब आपको चाहिए ascorbic acid powder 200 g, vegetable glycerin 200 ml और distilled water 250 ml. इस quantity से आप कई बार ये serum घर पर fresh बना बना कर use कर सकते हो। एक गहरे रंकी बोतल में आधा teaspoon ascorbic acid डालें। उसमें 30 ml distilled water डालें। और इस mixture को खूब अच्छी तरह हिलाते रहें जब तक powder पूरी तरह घुलना जाए। फिर इसमें 1 teaspoon glycerin डालें। और एक बार फिर से अच्छी तरह से इसको खूब हिलाएं। इसके बाद bottle को tight बंद करके fridge के अंदर रग दें। डेली रात को face wash करके इस serum की कुछ बूंदें अपनी हतेली पर लेकर ऐसे मसलें और फिर face पर अच्छी तरह से लगा लें। 10 दिन के बाद फिर से fresh serum बना लेना चाहिए। जिन लोगों की skin dry है वो इस serum में 1 teaspoon vitamin E oil भी mix कर सकते हैं। यदि इस serum का रंग भूरा होने लगे तो इसका मतलब है कि ये खराब हो गया है। और इसे फेंक कर fresh serum बना लेना चाहिए। जितनी quantity मैंने बताई है उससे ज्यादा ना लें। ज्यादा vitamin C powder मिलाने से skin में irritation हो सकता है। Serum को regular use करने के पहले skin test आवश्य करें। रात को गर्दन के उपर थोड़ा serum लगा कर सोएं। सुबह यदि कोई redness या खुजली नहीं है तो आप इसका इस्तमाल regularly कर सकते हो। जो लोग इसे दिन में यूज करना चाहते हैं वे सुबह face wash करके पहले ये serum लगाएं। 10 मिनिट तक वेट करें फिर इसके उपर sunscreen या अच्छा moisturizer लगाकर ही घर से निकलें। दोस्तों आशा है आपको मेरा वीडियो पसंद आया है। आप ये vitamin C serum जो बजार में इतना महंगा मिलता है उसको अब आसानी से घर पे बना सकते हो और अपनी skin को साफ, सुन्दर और glowing रख सकते हो। Thank you